यहेचकेल भविश्वक्ता की पुस्तक अध्याएचब्वीस ग्यारवे वर्ष के पहले मैने के पहले दिन को यहोवा का यहवचन मेरे पास पहुचा है मनुश्र के संतान सोर ने जो यरुश्लिम के विशे में कहा है हाँ हाँ जो देश-देश के लोगों के फाटक के समान थी वह नाश होगी उसके उजड़ जाने से मैं भरपूर हो जाऊंगा इस कारण परमिश्वर यहोवा कहता है है सोर देख मैं तेरे विरुद्ध हो और ऐसा करूंगा कि बहुत सी जातिया तेरे विरुद्ध ऐसी उठेगी जैसे समुद्र की लहरे उठती है और वे सोर की शहर पना को गिराएंगी और उसके गुमटों को तोड़ डालेगी और मैं उस पर से उसकी मिट्टी खुरच कर उसे नंगी चट्टान कर दूँगा वह समुद्र के बीच का जाल फैला नहीं का स्थान हो जाएगा क्योंकि परमेश्वर यहवा की यहवानी है और वह जाति जाति से लुट जाएगा और उसकी जो बेटिया मैदान में है वे तलवार से मारी जाएगी दल वे जान लेंगे कि मैं यहवा हूँ क्योंकि परमेश्वर यहवा यह कहता है देख मैं सोर के विरुद्ध राजा धिराज बावुल के राजा नवुखद्ने सर को घुडो रथो सवारो बड़ी भीड और दल समेत उत्तर दिशा से ले आऊँगा और तेरी जो बेटिया मैदान में हो उनको वह दलवार से मारेगा और तेरे विरुद्ध कोट बनाएगा और दमदमा बांधेगा और धाल उठाएगा और वह तेरी शहर पनाह के विरुद्ध युद्ध के यंत्र चलाएगा और तेरे गुम्मटों को फरसों से ठा देंगा, उसके घुड़े इतने होंगे कि तू उनकी धूली से धब जाएगा, और जब वह तेरे फाटबों में ऐसे घुसेंगा, जैसे लोग नाकेवाले नगर में घुसते हैं, तब तेरी शहर पनाह सवारों, छकडों और रथों के शब्द से काप उठेंगे, वह अपने घुड़ों की टापों से तेरी सब सडकों को रौंद डालेंगा, और तेरे निवासियों को दलवार से मार डालेंगा, और तेरे बल की खंबे भूमी पर गिराये जाएं, और लोग तेरा धान लूटेंगे, और तेरे व्योपार की व जल में फेंक देंगे, पर मैं तेरे गीतों का सुर्ताल बंद करूंगा, और तेरी विनाओं की ध्वनी फिर सुनाई न देंगे, मैं तुझे नंगी चक्तान कर दूंगा, तू जाल फैलाने ही का स्थान हो जाएगा, और फिर बसाया न जाएगा, क्योंकि मुझ यहवा ही परमिश्वर यहवा की यहवानी है, परमिश्वर यहवा सोर से यो कहता है, तेरे गिरने के शब्द से जब घायल लोग कराहेंगे, और तुझमें घाती घात होगा, तब क्या टापू नकाप उठेंगे, तब समुधत्री के सब प्रधान और अपने अपने सिहासंपर से उ पतार कर थरतरा हट के वस्तरग पहनेंगे, और भूमी पर बैठ कर चंचन में कापेंगे, और तेरे कारण स्विस्मित हो रहेंगे, और वे तेरे विशय विलाप का गीत बनाकर तुझ से कहेंगे, हाई, मल्लाहों की बसाय हुई हाई, सराही हुई नगरी जो समुधर के बी दिन टापू काप उठेंगे, और तेरे जाते रहने के कारण समुधर से सब टापू घबरा जाएंगे, क्योंकि परमश्वर यहोवा यो कहता है, जब मैं तुझे निर्जन नगरों के समान उजाण करूँगा, और तेरे उपर महासागर चढ़ाऊँगा, और तु गहिरे जल में दूब जाएगा, तब गड़े में और गिरने वालों के संग मैं तुझे भी प्राचिन लोगों में उतार दूँगा, और गड़े में और गिरने वालों के संग तुझे भी नीचे के लोक में रखकर प्राचिन काल के उजडे हुए स्थानों के समान कर दूँगा, यहां तक कि तू फिर न बसेगा, और उन्ह जीवन के लोग में कोई स्थान पाएगा, मैं तुझे घवराने का कारण करूँगा, और तू भविशम में फिर न रहेगा, बरन ढूनने पर भी तेरा पता न लगेगा, फर्मिश्व यहोवा कि यही वानी है.